हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आपका स्वागत है Sansthanam by Gaurav sir YouTube channel पर। आज आप कहेंगे कि सर ने इस तरह का थंबनेल क्यों बनाया है, ऐसी क्या इन्फॉर्मेशन है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि UPPCS Pre या ro aro का एग्ज़ाम देने के लिए 99% स्टूडेंट्स घटना चक्र पढ़ते हैं। 99% स्टूडेंट्स घटना चक्र को फॉलो करते हैं, लेकिन सिलेक्शन बहुत कम का होता है। पढ़ते बहुत ज़्यादा उसी को है, लेकिन सिलेक्शन होता है कम का। क्यों? हमें पता है कि UPPCS Pre में 150 क्वेश्चंस आते हैं और ro aro में 140 क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिन्हें लगता है कि यार ये तो हमने घटना चक्र में नहीं पढ़े, ये कहाँ से आ गए। देखिए, आयोग के पास क्वेश्चंस की कमी नहीं है, वो हर क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल के उसी को वैसे ही डाल देता है, लैंग्वेज बदल देता है और डाल वैसे ही देता है। और ना ही आयोग के पास सोर्स की कमी है, ना ही आयोग के पास सोर्स की कमी है कि ये क्वेश्चंस कहाँ से उठाने हैं। वो क्वेश्चन उठाता है, इसी तरह उठाता है आयोग। इसी तरह आप देखोगे कि आयोग ज़्यादातर क्वेश्चंस उठाता है, ठीक है। लेकिन घटना चक्र जब हम पढ़ते हैं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ जितने भी स्टेट pcs है वहीं से क्वेश्चन है, ये तो सभी पढ़ रहे हैं। फिर सिलेक्शन कैसे होगा? सभी का तो सिलेक्शन नहीं हो सकता। तो सिलेक्शन होगा कि हमें उससे अलग कुछ पढ़ना होगा, उससे अलग जाना होगा, जिससे हम इस भीड़ से बाहर आए। और वो कैसे होगा? देखिए, एक एग्जाम था, मेरे अब भी ध्यान है, कोविड के बाद वो एग्जाम हुआ था बीईओ का, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर का। बीईओ का एग्जाम हुआ था, UPPSC ही उसे कंडक्ट कराता है। तो उसमें जीएस के, जनरल अवेयरनेस के मैक्सिमम 20 क्वेश्चन आए थे। लेकिन उसी साल, क्योंकि pcs का एग्जाम भी लेट था उस साल, उसी साल pcs के एग्जाम में उस क्वेश्चन पेपर से जो जीएस के क्वेश्चन, बीसी क्वेश्चन थे सिर्फ जीएस के, उसमें से दो क्वेश्चन आए थे pcs Pre में, दो क्वेश्चन वहां से आए थे। लेकिन हम उसे नहीं पढ़ते, सिर्फ एमपीपीएससी, बिहार pcs, Chhattisgarh, UPPSC, RO aro, इनके प्रीवियस ईयर देखते रहते हैं। घटना चक्र में इन्हीं के प्रीवियस ईयर आते हैं। अभी हाल फिलहाल में, अभी रिसेंट टाइम में एग्जाम चल रहे हैं ईएमआरएस के, ईएमआरएस के एग्जाम चल रहे हैं। उनमें हर पेपर में 10 क्वेश्चन जीएस के आते हैं। तो मैंने एक क्वेश्चन पेपर उठाया कल रात और मैंने उसे पढ़ा, देखा मैंने कि उसमें जो 10 क्वेश्चन जीएस के आए थे बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे वे। तो मुझे लगा कि क्या पता भाई कमीशन यहां से भी क्वेश्चन उठा ले और क्या पता यहां से भी हम क्लिक कर ले कुछ। तो ये इस तरह के क्वेश्चन कितने हो सकते हैं मैक्सिमम? अगर आप इस तरह के पेपर्स देखेंगे जिनमें जर्नल अवेयरनेस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहां जनरल अवेयरनेस नाम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जीएस नाम से नहीं पूछे जाते। तो कितने मैक्सिमम क्वेश्चन होंगे? मैक्सिमम 200 क्वेश्चन होंगे। और मान लो अगर 200 में से एट टू टेन क्वेश्चन क्लिक कर गए, एट टू टेन क्वेश्चन, आपने दो सौ क्वेश्चन पढ़े और दो सौ में से, क्योंकि रिसेंट एग्जाम है उसमें करंट अफेयर्स भी होंगे, हिस्ट्री भी होगी, पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी होगा, ज्योग्राफी भी, जो भी है, और मान लो आठ से दस क्वेश्चन उस एग्जाम से क्लिक कर गए इन एग्जाम्स से, तो आप कट ऑफ क्लियर कर जाएंगे, आपका प्री में सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। क्योंकि आप देखोगे कि सपोज करो कट ऑफ वन ट्वेंटी मार्क्स पे लगी, तो वन ट्वेंटी से लेके वन फिफ्टीन मार्क्स के बीच में जो स्टूडेंट होते हैं ना, उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जो ऊपर निकल जाते हैं वे ऊपर रह जाते हैं, उनका सिलेक्शन हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी हमें देखने पड़ेंगे, ये हमें करने पड़ेंगे, या आप लोगों को करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इन सब बातों का भी आपको ध्यान रखना है। तो मैंने एक क्वेश्चन पेपर डाउनलोड किया और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप लोगों से शेयर करूं ये क्वेश्चन पेपर। तो मैंने एक क्वेश्चन पेपर ई एम आर एस का टी जी टी का, जिसमें दस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के आए। तो आप देखिए उसका स्टैंडर्ड कैसा है, देखिए वे क्वेश्चन पेपर डिस्कस करते हैं एक बार, फिर मैं आपको आगे की रणनीति बताऊंगा, ठीक है ना। देखिए देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is correct in relation to the right of children to free and compulsory education act two thousand nine। मतलब दो हज़ार नौ का जो शिक्षा का अधिकार आया था निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का, वे चार इसमें ऑप्शन दिए कि कौन सा इनमें करेक्ट है। देखिए उसमें कहा कि यह अधिनियम जम्मू और कश्मीर राज्य को छोड़कर समस्त भारत पर लागू है। इस अधिनियम में प्रारंभिक शिक्षा को कक्षा एक से छह तक की शिक्षा के रूप में परिभाषित किया गया है। अधिनियम सभी बालकों को सोलह वर्ष की आयु तक निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान दे, प्रावधान करता है। इस अधिनियम के अनुसार किसी भी बालक को आयु के प्रमाण के अभाव में विद्यालय में प्रवेश देने से इनकार नहीं किया जा सकता। देखिए अगर हम आरटी की राइट टू एजुकेशन की बात करें तो इससे पहले इस राइट टू एजुकेशन की नींव डाल दी थी एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने, एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने, जो कि दो हज़ार दो में आया था। जिसके बाद आर्टिकल इक्कीस में इक्कीस ए इंसर्ट कर दिया गया था। उसमें free and compulsory, free and compulsory education कर दी थी किन किन बच्चों को, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को, ठीक है ना, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को। फिर उसके बाद अगस्त दो हज़ार नौ में, याद रखना अगस्त दो हज़ार नौ में, अगस्त दो हज़ार नौ में पार्लियामेंट ने right to education act, right to education act को एनेक्ट किया। अगस्त दो हज़ार नौ में एनेक्ट कर दिया पार्लियामेंट ने, और एक अप्रैल दो हज़ार दस से ये लागू हो गया था। लेकिन ध्यान रखना ये जम्मू कश्मीर को छोड़कर भारत के सभी राज्यों में लागू हो गया था। लेकिन, लेकिन 2020 के बाद ये जम्मू कश्मीर में भी लागू हो चुका है, 2020 के बाद, याद रखना। तो इसका जब ये क्वेश्चन पूछा गया 2009 के संबंध में, इस एक्ट के संबंध में, ओरिजिनली ये जम्मू कश्मीर में लागू नहीं हुआ था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर में भी लागू है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Alamgir Nama is the chronicle of reign of which of the following Mughal emperor. देखिए बहादुर शाह जफर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। इन्होंने कहा कि आलमगीर, आलमगीर नामा निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह के शासन का इतिहास है, हिस्ट्री है। देखिए ये औरंगजेब के, हर मुगल बादशाह के शासन में उनका इतिहास लिखा गया है, ये औरंगजेब के शासन का इतिहास है। देखिए औरंगजेब को आलमगीर भी कहते थे, तो आपको पता ही है औरंगजेब को आलमगीर भी कहते थे। लेकिन आलमगीर नामा लिखा किसने? ये लिखा मिर्जा मोहम्मद काजिम ने। याद रखना, आलमगीर नामा किसने लिखा? मिर्जा मोहम्मद काजिम, काजिम ने, ठीक है ना। देखिए क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन कहीं से कुछ भी पूछ सकता है UPPSC, कहीं से भी क्वेश्चन डालेगा, उसके पास सोर्सेज है, ये सब, ये सब उसके अपने सोर्सेज है। देखिए according to economic survey of India 2022-23, the gross enrollment ratio in schools has been, has seen a decline in 2021-22 in comparison with 2013 to 14 for which of the following। देखिए क्वेश्चन जो है ना ये गलत है, ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो डिक्लाइन नहीं हुआ था। इसमें पूछा है ग्रोस एनरोल, इस क्वेश्चन में पूछा है कि ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो जो था वो 2013-14 के, ए, मतलब स, स, उसमें कंपैरिजन में 2022-23 में डिक्रीज हुआ है, लेकिन नहीं डिक्रीज नहीं हुआ, ये बढ़ा है, बढ़ा है, ये बढ़ा है 2022-23 के। लेकिन डिक्रीज क्या हुआ है अगर ये पूछा है तो यहां पे ड्रॉप आउट रेशियो डिक्रीज हुआ था, ड्रॉप आउट रेशियो। देखिए ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो ये होता है कि किसी पर्टिकुलर एज के बच्चों ने एडमिशन लिया, एनरोल किया, फिर उसे डिवाइड करते हैं उसी एज ग्रुप को, पॉपुलेशन एज ग्रुप को डिवाइड करते हैं इनटू 100। ये तो हो गया आपका ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो। फिर होता है ड्रॉप आउट। ड्रॉप आउट होता है सपोज करो कि आपने फर्स्ट क्लास में एडमिशन ले लिया, लेकिन आपने 100 लड़कों ने 100 स्टूडेंट्स ने फर्स्ट क्लास में एडमिशन लिया, लेकिन 100 में से कितने परसेंट स्टूडेंट अब सेकंड में जाएंगे और जो नहीं जाएंगे वे ड्रॉप आउट हो गए। इसका मतलब वो होता है ड्रॉप आउट, नेक्स्ट लेवल पे नहीं जाना, वो होता है ड्रॉप आउट परसेंटेज, जो कि डिक्रीज हुई है 2013-14 के मुकाबले 2022-23 में। ये क्वेश्चन गलत पूछा गया है, इसका यहां ग्रोस की जगह यहां होना चाहिए था ड्रॉप आउट, ठीक है ना। वो कितना था अगर देखे प्राइमरी का, अपर सेकेंडरी का और सेकेंडरी का कितना था, ये था प्राइमरी में उस टाइम पे 4.7 था, अब हो गया 1.5। देखिए 4.7 से घटकर हो गया 1.5। वहीं पर अगर आप अपर प्राइमरी की बात करें तो वो हो गया 3.1 से 3% पे।
3.1 से 3% पे आ गया। और अगर हम वहीं पर सेकेंडरी की बात करें 14.5 से लेके 12.6 पे आ गया, 14.5 से लेके 12.6 पर आ गया। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगर इस यहाँ पे क्वेश्चन गलत है वैसे, अगर यहाँ पे ड्रॉप आउट होता तो इसका जो आंसर होता इसका ए बी सी तीनों होता, तो ये क्वेश्चन गलत है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। डाल देते हैं सभी डालते हैं, यूपीपीसीएस तो हर बार 5 से 6 क्वेश्चन गलत डालता है, ठीक है ना। Which of the following is an example of permanent executive. देखिए परमानेंट एग्जीक्यूटिव की बात की है इन्होंने, कहा भारत में एक स्थायी प्रशासक कौन होता है। देखिए स्थायी प्रशासक वे होते हैं जो रिक्रूटमेंट के थ्रू आते हैं, ब्यूरोक्रेसी, वे स्थायी प्रशासक होते हैं, क्योंकि सरकारें आएंगी जाएंगी, वे स्थायी नहीं है, परमानेंट नहीं है, वे टेम्परेरी होती है। आज सरकार किसी की है, कल किसी और की होगी, तो ये टेम्परेरी है। स्थायी होते हैं सिविल सर्वेंट, याद रखना, सिविल सर्वेंट जो होते हैं ये स्थायी प्रशा-, स्थायी प्रशासक होते हैं, याद रखना, परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पॉलिटी का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है, ठीक है ना, तो इसे याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई चींटी किसी व्यक्ति को काटती है तो वह उसकी त्वचा के भीतर क्या डाल देती है? Formic acid. ये तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, तो यूपीपीसीएस में बहुत बार पूछा जा चुका है। अब देखिए यूपीपीसीएस में बहुत बार पूछा जा चुका है, ये यहां भी क्वेश्चन आज आ गया। तो आप लोगों को इस तरह के सभी क्वेश्चन करने हैं अगर आपको सिलेक्शन करा अपना लेना है और आपको उस भेड़ चाल से बाहर निकलना है, उस भीड़ से बाहर निकलना है, तो आपको ये क्वेश्चन करने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो फॉर्मिक एसिड। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी का भारत के बाहर पहला कैंपस, देखिए आईआईटी का भारत के बाहर पहला कैंपस जुलाई में मतलब ये घोषित किया गया था। दो देश थे, तंजानिया और भारत के बीच में एमओयू हुआ था, एमओयू हुआ था, तो वहां पे भारत ने कहा कि हम आईआईटी का एक कैंपस तंजानिया में स्थापित करेंगे। तंजानिया में भी कहां पे, याद रखना, जिंजीबार, जंजीबार, याद रखना, तंजानिया में भी है, जंजीबार में इन्होंने कहा कि हम अपना कैंपस स्थापित करेंगे और ये अक्टूबर से इसका प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा, अक्टूबर 2023 से प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा वहां पे, ठीक है ना। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, ऐतिहासिक महत्व के स्थानों और संबंधित देशों के युग्मों। देखिए यहाँ पे कुछ प्ले-, प्लेसेस दिए हैं, यहाँ पे कुछ प्लेसेस दिए और यहाँ पे कंट्री के नाम दिए हैं। तो पूछा है कि सीधी सी बात है कि ये किस कंट्री में है। देखिए रोमानिया, वर्साय, न्यूरेमबर्ग, फ्रांस। देखिए अगर हम वहाँ पे यहाँ पे न्यूरेमबर्ग की बात करें तो न्यूरेमबर्ग कहाँ पे है? जर्मनी में, याद रखना ये जर्मनी में है। सेंट पीटर्सबर्ग ये तो फेमस है स्टील के लिए, ये रशिया में है।
ये रशिया में है। और वहीं पर वर्सेल्स, वर्सेल्स ये कहाँ पे है? ये फ्रांस में है। वर्सेल्स किस लिए फेमस है? ये पहले किंग जो लुइस फोर्टीन थे, किंग था जो फ्रांस का, लुई फोर्टीन, उसका रेजिडेंस भी हुआ करता था ये। और रोवानिया साउथ अफ्रीका में, ये बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। Which of the following industrialist was awarded the Padma Bhushan 2023? देखिए पद्मा भूषण की बात करें, इसमें से किस इंडस्ट्रियलिस्ट को ट्रेड एंड इंडस्ट्री के फील्ड में पद्मा भूषण दिया गया 2023 का, जो कि हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिया था, ठीक है ना। तो ये है कुमार मंगलम बिरला, याद रखना। टोटल पद्मा भूषण दिए गए थे छह, नौ को, नौ को टोटल पद्मा भूषण दिए गए थे। पद्मा भूषण जो दिए गए थे वे नौ को दिए गए थे और छह को दिए गए थे पद्मा विभूषण, ठीक है ना, पद्मा विभूषण। लेकिन कुमार मंगलम को ट्रेड एंड इंडस्ट्री में दिया गया था पद्मा भूषण। पद्मा भूषण भारत का तीसरा, तीसरा सर्वोच्च अवार्ड होता है। पहला भारत रत्न होता है, फिर पद्म विभूषण, फिर पद्मा भूषण, फिर पद्मश्री, ठीक है ना। ये है। देखिए, which of the following women's hockey team won the Torneo del Centenario, Centenario 2023? Torneo del Centenario एक कंपटीशन हुआ था जो कि तीन देशों का कंपटीशन है, थ्री नेशन टूर्नामेंट थी, three nation tournament, three nation tournament, ठीक है ना, जो कि कहां हुई थी? स्पेन में, याद रखना ये स्पेन में हुई थी। इसमें इंडिया, इंग्लैंड एंड स्पेन, ये तीनों देश थे, तीनों देश थे। देखिए कहां से क्वेश्चन पूछ लिया, कौन सोचेगा कि यहां से भी क्वेश्चन पूछ लेगा। यहां पे इंडिया ने स्पेन को 3-0 से हराया था फाइनल में, 3-0 से फाइनल में इंडिया ने हराया था स्पेन को, ठीक है ना, फाइनल में तो इंडिया जीत गया था इसे, ठीक है ना। अब पूछा है देखिए यहाँ पे, यहाँ पे याद रखना लॉन्गिट्यूडनल, देशांतरीय शब्द, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लैटिट्यूडनल नहीं पूछा है, लॉन्गिट्यूडनल पूछा है, याद रखना। The longitudinal valley lying between Lesser Himalaya and Shivalik Himalaya are known as, लघु हिमालय और शिवालिक के बीच पड़ने वाली देशांतरीय घाटी कहलाती है। क्या कहलाती है? देशांतरीय घाटी। देखिए दो तरह की घाटियां होती है, एक लैटिट्यूडनल घाटी होती है, एक होती है लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल घाटियां वे होती है जिनका डिप्रेशन ज्यादा होता है, ज्यादा डीप होती है, जो स्ट्रेट डिप्रेशन होता है। और लैटिट्यूडनल वैलीज वे होती है जिनका डिप्रेशन कम होता है, बहुत कम, लेकिन लंबी ज़्यादा होती है वे, लंबी ज़्यादा, उनका इरोजन ज़्यादा होता है, लेकिन वे डिपॉजिटेड होती है लैटिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल। तो लॉन्गिट्यूडनल वैली कौन सी है? दून्स, याद रखना, दून्स जो होते हैं ये लॉन्गिट्यूडनल वैली, याद रखना, इसका आंसर दून है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है ना। तो अब आप देखिए ये 10 क्वेश्चन पूछे गए थे। इस तरह के बहुत सारे पेपर होते हैं जिनमें 10 10 15 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल अवेयरनेस के, और उनमें से एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, लेकिन हम उन पे ध्यान नहीं देते और वहीं पे सिलेक्शन हमारा रुक जाता है। इसलिए अगर आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चंस और जानने हैं, मैं इनका एक कंप्लीट पीडीएफ बनाऊंगा, कंप्लीट वीडियो, फुल वीडियो बनाऊंगा इन पे, चाहे वो मेरी 1 घंटे की हो या 1.5 घंटे की हो, ठीक है ना। अगर आपको लगे ये अच्छा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि मैं इस तरह की वीडियो बनाऊं या नहीं। अगर आपको लगता है कि हाँ, तो मैं इसकी एक फुल वीडियो बनाऊंगा, सभी जितने भी अब तक जुलाई से लेके जनवरी तक जो भी एग्ज़ाम होंगे, दिसंबर तक के ले, ले लेंगे या जनवरी के जितने भी एग्जाम होंगे, सबके जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन निकाल लाऊंगा मैं, और उनका विद सॉल्यूशन, विद सॉल्यूशन और विद डिटेल्ड सॉल्यूशन हम उसका वीडियो बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.